नमस्कार दोस्तों, Tuli The Vlogger में आप सबका फिर से स्वागत है। हमेशा की तरह आज भी एक नया उपाय लेकर आई हूँ, जिस उपाय को आप खुद कर सकते हैं, कोई भी कर सकते हैं, किसी के लिए भी कर सकते हैं, क्योंकि ये उपाय बहुत ही ज़्यादा खास है। इससे नेगेटिव ऊर्जा दूर होती है, धन का आगमन होता है, आपकी इच्छाएं पूर्ण होती है। तो वो सारी चीज़ें बताने वाली हूँ, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, हमारे जीवन में धन बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, धन के बिना कुछ भी नहीं है, है ना। उसी प्रकार से हमारा हेल्थ, तो हेल्थ ही वेल्थ होता है। और साथ में अगर बहुत अच्छे रिलेटिव्स हो गए, बहुत अच्छे दोस्त मिल गए, बहुत अच्छे लोग मिल गए जीवन में, तो क्या कहना। लेकिन ऐसा होता कहाँ है। तो ऐसे में बहुत सारी समस्याओं से जुड़ते हैं, जैसे कि नज़र लग गई, ब्लैक मैजिक हो गया, किसी के ईर्ष्या के आप कारण बन गए, नहीं तो फिर धन नहीं रुक रहा है, धन अटक जा रहा है, धन किसी को दिया है वो वापस नहीं दे रहा है। तो ऐसे में एक माचिस जो है ना, ये बड़ा काम का है। देखिए, ये माचिस जो है ये ज्वलंत है। इसके दो नियम मैं पहले बता देती हूँ जो आपको नहीं करने चाहिए। माचिस को कभी पूजा के स्थान पर मत रखिए या फिर निकट मत रखिए। माचिस की जली हुई तीलियां कभी भी बिखेर कर मंदिर में मत रखिए, यानी कि दाएं बाएं जहां तहां जलाया और फेंक दिया, ऐसा मत कीजिएगा। इससे आपका भाग्य खराब होता है। साथ में आपके लक जो है ना, मान लो बड़े अच्छे किस्मत लेकर पैदा हुए हो, लेकिन खुद की गलती की वजह से हम अपना लक भी खराब करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ों का ध्यान रखना। अब चलो मैं बता देती हूँ धन का उपाय एक माचिस से। देखो, माचिस जो है ना, माचिस को मंगल के साथ भी जोड़ते हैं, यानी कि ये ज्वलंत है, ये आग है, राइट। तो इसका प्रयोग तो धन में विशेष तौर पर होता है। साथ में अगर आपका कोई कार्य रुका हुआ है, अगर आपको लगता है कि मंगल से जूझ रहे, मंगल से परेशान है, शादी नहीं हो रही है, शादी टूटने के कगार में है, या फिर व्यवसाय नहीं चल रहा है, तो ऐसे में एक माचिस आपको मंदिर में जरूर रख कर आना चाहिए, बिना बोले किसी को भी ये रख कर आना चाहिए, ठीक है। इसे दान करना चाहिए। तो इसे जो भी उपयोग में लाएगा उससे आपके कर्म जो है, जो अटके हुए कर्म है, वो खुलने शुरू हो जाते हैं। इसीलिए एक माचिस को आप मंदिर में दान जरूर कीजिएगा। इससे धन का आवक होता है, रुके हुए कार्य चलने शुरू हो जाते हैं और जीवन में तरक्की आती है। अब दूसरा उपाय, आपको एक हरे रंग की मोमबत्ती लेनी है और एक लाल रंग की मोमबत्ती लेनी है, ठीक है। अब लाल कलर भी तो मंगल को रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पर करना क्या है आपको कि अगर धन से जुड़ी हुई कोई समस्याएं हैं तो आप ये कार्य को संध्या के वक्त जरूर कीजिएगा। आप इसे पूजा के घर में कर सकते हैं, यानी जिस घर में आप पूजा करते हैं, नहीं तो आप इसका आ, कोई ऐसे रूम का चुनाव कर सकते हैं जो ईस्ट, नॉर्थ और वेस्ट ये तीनों के बीच में हो, यानी कि या तो नॉर्थ वेस्ट, या तो नॉर्थ ईस्ट, या फिर नॉर्थ में। आपको करना क्या है, दो मोमबत्ती लेनी है, एक हरे रंग की और एक लाल रंग की, ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा सिनेमन पाउडर जो होता है ना, उसे लगा देना रहता है, यानी कि उसके पाउडर को उस मोमबत्ती के ऊपर में लगा देना रहता है। अब ऑब्वियस है कि आपको किसी तेल की जरूरत पड़ेगी क्योंकि वो सिनेमन पाउडर भी उसके ऊपर रहे।
तो आपको क्या करना है कि उसके ऊपर कोई ऐसा इत्र हो गया या फिर कोई ऐसा एरोमा ऑयल हो गया जो सुगंधित हो, वो कैंडल को उस ऑयल या फिर इत्र में आपको हल्का सा उसे गीला कर लेना, उस मोमबत्ती को, कैंडल को। उसके बाद उसके ऊपर सिनेमन पाउडर लगा देना है। इसके बाद आपको अपने विश कहनी है, यानी कि दोनों को इक्वली रखेंगे, साथ में रखेंगे, ठीक है, एक ग्रीन कैंडल और एक रेड कैंडल। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपने सारी तैयारी कर ली, सिनेमन पाउडर एंड इत्र ऑयल वगैरह सारे लगा दिए। अब उसे आप जमीन पर रखो। रखने के बाद आपको अपनी विश सोचनी है, जैसे आप कुछ भी पाना चाहते हो, आपको कुछ मैनिफेस्ट करना है, आप किसी पर्सन का प्यार पाना चाहते हो, तो उसे सोच लो दिमाग में और आप एफर्म करो कि ये सारी चीजें मेरे साथ हो रही हैं, मुझे मिल गई है, ठीक है। उसके बाद आपको इसी मैचेस से उन दोनों कैंडल को अलग-अलग तीलियों से जलाना है, एक ही तीली से दोनों कैंडल को नहीं जलाना, याद रखिएगा। ग्रीन कैंडल के लिए एक तीली, रेड कैंडल के लिए एक तीली, ठीक है। अब तीलियों को कलेक्ट करके रखिएगा कि ताकि आपका जब ये रिचुअल कंप्लीट हो जाए तो आप इसे फेंक दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, कुछ देर तक उस अग्नि को देखना है, यानी आपने जो कैंडल्स जलाए उसे आपको देखना है, देखते हुए अपनी विश को सोचना है। इसे त्राटक भी कहते हैं, गेजिंग भी कहते हैं कि आप अपनी कोई भी विश है उसे आप एक टक सोच रहे हैं दिमाग में और आप लहू को देखते हुए, यानी कि आप लॉ को देखते हुए, उस अग्नि को देखते हुए आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि जो चीजें आप चाहते हैं वो आपके जीवन में हो रही है, यूनिवर्स आपको वो दे रहा है और आप उसे लेने के लिए बिल्कुल रेडी है, ठीक है। तो ऐसा आपको कैंडल को देखते हुए सोचना है। कैंडल बहुत ज्यादा बड़ी मत लीजिएगा क्योंकि उसे बुझने में समय लगता है। तो आजकल मार्केट में पतले पतले छोटे छोटे मिल भी जाते हैं कलरफुल कैंडल्स, ठीक है, लेकर रखिए। अब उसे बुझने दीजिए। उसके बाद आपका काम हो गया। तीलियों को बाहर फेंक दे, क्योंकि पूजा स्थान में या फिर आप इस क्रिया को जहां कर रहे हैं वहां तीलियां नहीं होनी चाहिए, माचिस को भी हटा दे। इसके बाद आपको क्या करना है कि जब मोमबत्तियां ऑटोमेटिकली बुझेंगी तो दैट मीन्स आपकी जो भी विश है वो यूनिवर्स तक चली जाती है, ठीक है। वो एनर्जी के साथ मिक्स्ड होती है, आपकी आपकी एनर्जी बहुत इंटेंस होती है उस वक्त में। तो क्या होता है कि आपकी इच्छा शक्ति, आपकी एनर्जी जो भी आप रिलीज कर रहे हैं, जो भी आप यूनिवर्स को बता रहे हैं, वो वो यूनिवर्स को वो मैसेज मिलने लग जाती है, ठीक है। तो ये एक प्रोसेस होता है कि आप माचिस का प्रयोग करेंगे कैंडल्स के साथ अपने आ, किसी भी डिजायर्स को कंप्लीट करने के लिए, साथ में कोई भी चीज को मैनिफेस्ट करने के लिए। दूसरी चीज है, हमेशा याद रखिए, अगर किसी इंसान को नजर लग जाती है और जीवन में परेशानियां आ जाती है, तो आप इन सारे उपायों को तो कर सकते हैं जिनमें मैंने आपको बताया कि मैचेस डोनेट करना, किसी टेम्पल में जाकर दे आना, रख आना, मतलब बोलना भी नहीं कि मैं ऐसे रख रहा हूँ, जस्ट रख आना, ठीक है। तो इसका जो भी उपयोग करेगा, आपके ऊपर जो भी कुछ प्रॉब्लम्स है वो धीरे-धीरे उसके जो नॉट्स है जो बंद गए हैं जीवन में वो खुलना शुरू हो जाते हैं। मनी के लिए मैंने कैंडल बर्न करना आपको सिखाया, लेकिन किसी को नजर लग गई है मानो और वो बड़ा बीमार रहता है, तो उस पर्सन के सर के नीचे, यानी वो जहां भी सोता है, सर के नीचे एक मैचेस आपको शुक्रवार की रात को मैचेस रख देना है और आपको नेक्स्ट डे मॉर्निंग हो, इवनिंग हो, नाइट हो, जब भी हो, यानी कि सैटरडे को आपको ये माचिस आपको किसी भी मंदिर में या पीपल के पेड़ के नीचे छोड़कर चली आनी है। जब आप उसे छोड़कर चले आएंगे तो आपको कहना क्या है कि मेरी सारी प्रॉब्लम्स मैं यहीं रखे जा रहा हूं और इसे यहीं से मैं छोड़े जा रहा हूं, ताकि ये जो दुर्भाग्य है, जो भी परेशानी है, ये मुझ तक वापस ना आ सके। कहकर आप जब इसे रखेंगे, पीपल के पेड़ के नीचे रखेंगे या फिर मंदिर में रखेंगे, तो आप सीधे इसे रखने के बाद उल्टे घूमकर चले आइएगा, पलट कर मत देखिएगा। देखिए ये totka है और इस टोटके से बहुत अच्छे परिणाम आते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि जब भी कोई चीज अटक जाए तो आपको किसी टेम्पल में मैचेस हो, नारियल हो या हो, ये जलाते वक्त या फिर देते वक्त आपको सिर्फ अपनी परेशानियों को कहना है कि मैं इसे छोड़ कर जा रहा हूँ, ये मेरा अब पीछा ना करे और ना मेरे साथ आए, मैं इसे यहीं छोड़कर जा रहा हूँ। देखिए ये, ये कहना जरूरी होता है, तभी जाकर दुर्भाग्य आपका साथ छोड़ता है, ठीक है। तो कहने के बाद आप सीधे चले आइए, पीछे घूमकर मत देखिए। ये कार्य जब आप करेंगे, इसे लगातार कीजिएगा जब तक आपको अनुभव ना हो कि नहीं मेरे साथ चीजें बेटर हो रही हैं। जब बेटर हो जाती है और आप जब इस कार्य को कभी-कभी करने के बाद इंसान इतना अच्छा हो जाता है कि भूल जाता है ये कार्य करने में, तो जब भी आपको परेशानी लगे तो आप इस कार्य को, मैचेस को आप उस पर्सन के सर के नीचे रखिए, यानी फ्राइडे नाइट को रखिए, और सैटरडे मॉर्निंग हो, इवनिंग हो या फिर रात हो, जब भी आपको समय मिले उस मैचेस को मंदिर या पीपल के पेड़ के नीचे छोड़कर आ जाए। तो आप देखेंगे आज जो भी मैंने उपाय बताए, जो भी मैचेस से रिलेटेड है, ये आपके जीवन में धन का आगमन कराता है, बढ़ोतरी कराता है, मान सम्मान में, साथ में कुछ रुका हुआ कार्य बहुत दिन से रुका हुआ है, उस कार्य को ये सुचारू ढंग से चलाने में ये जो उपाय है बहुत मदद करता है। तो I hope आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। इस तरह के वीडियोस मैं आप लोगों तक लाते रहूंगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार।